नमस्कार दोस्तों सवागते हैं आपका कॉल्टी मांत्रा में दोस्तों आज हम इस वीडियो में रिव्यू करने जा रहे हैं इस ब्रिल क्रीम के 3-in-1 शैंपू का दोस्तों पहले हमने इसी ब्रैंड की एक हेर क्रीम का भी रिव्यू किया हुआ है तो अगर आप इस हेर क्रीम के रिव्यू देखना चाते हो तो नीचे वीडियो डिस्कूरिशन में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से आप इसका रिव्यू देख सकते हो वीडियो को स्टाट करने से पहले आपसे एक रिव्यूस्ट रहेगी कि आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो को पूरा देखने के बाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना कॉमेंट करना और शेयर भी कर देना च यहां यह भी लिखा गया है कि dandruff से hair fall से या dryness से यह आपकी protection करेगा लेकिन क्या सच में dandruff से hair fall से या dryness से आपकी protection करता है या नहीं देखिए मैंने इसको काफी बार यूज किया हुआ है और यहां तक dandruff का सवाल है तो यहां मैं कहूँगा कि dandruff से जरूर जी आपकी बालों की protection करता है जाकर के बालों में dandruff कर रहा है तो उससे यह निकाल देगा एचली क्या था कि पहले मेरे बालों में काफी dandruff होता था तो इसने कहा कि dandruff को निकाल दिया मिस बालों को काफी इच्छे से clean कर देता है और इससे साथ आपके bead पर भी यूज कर सकते हो अगर आपके bead में dandruff है तो उससे भी यह dandruff निकाल देता है तो dandruff के case में काफी अच्छा काम करता है और अगर बात करता हूँ इस dryness की तो dryness को nourish कर देता है क्योंकि आपको बता दूं कि normal shampoo नहीं यह conditioning shampoo है normal shampoo का काम होता है जस्ट आपके बालों को साफ करना conditioning shampoo क्या करता है कि आपके बालों को अच्छे से nourishment provide करता है तो dryness के case में काफी helpful होता है और अगर मैं बात करूं hair fall की तो यहां मैं कहूंगा कि यह शायद उतने अच्छे से काम नहीं करता है कोई क्या है था कि पहले मेरे बालों में जो थोड़ा बहुत हेर फॉल होता था वह अब भी उस नहीं होता है so hair fall के case में यह उतना helpful नहीं है लेकिन अगर बात करूं dryness की धेंडर्फ की तो यह shampoo अब के लिए best choice बन जाता है चलिए अब हम बात करते हैं कि इस shampoo को यूज किस तरह करना है तो यहां पर नोटिस करोगे कि जो इसी brand की hair cream आती है यह देखने में बिल्कुल उसका जैसा होता है और यहां तक इसकी जो smell है वह बिल्कुल सेम होती है तो उसका जैकने आथियली को अच्छे से मल लीजेगा और अपने बालों पर apply करना है और यहां अपने एकदम से wash नहीं कर देना मिश थोड़ी दे तक अपने बालों में massage करनी होती है तो आदा मिनिट एक मिनिट तक इसे सुखा सकते हो यहां पर मेरी ड्वाइस रहेगी कि आप कुछ देर तक hair dryer का यूज ना कीजेगा इस टावल की मज़से अपने बालों को सुखा लीजिए और दोस्तों इस shampoo के पीश है लिखा गया है कि आप इसको daily भी यूज कर सकते हो लेकिन यहां पर मैं कहूंगा कि आप इसको daily यूज मत कीजेगा इसे आप एक दिन गैप डालके यूज कर सकते हो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसकी quantity की और price की तो इसकी quantity होती है 200 ml और यहां जो इसका price listed है वो काफी जादा है लेकिन Amazon में अगर हम देखते हैं तो वहां यह काफी सस्ते price का available है Amazon में इसका price है 168 rupees और अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो नीचे video description में लिंक होगा वहां से आप इसको खरीज सकते हो और दोस्तों अगर आप सिर्फ hair fall के लिए इस shampoo को खरीद रहे हो तो फिर यह शायद उतनी अच्छे से काम ना कर पाई लेकिन अगर आपके बालों में dryness है या dandruff है और उसके लिए इस shampoo को खरीद रहे हो तो फिर यह आपके लिए best choice बन जाता है यूंकि मैंने खुदे से यूज किया है और जो बालों में dandruff होता है तो उसे यह खतम कर देगा तो जोस्तों यह थैस 3-in-1 conditioning shampoo का review अमीद यह वीडियो को अच्छी लगी होगी इसलिए आप इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अपने जो भी views हैं जहां जो सवाल हैं उन्हें जब comment section में ज़रूर share कीजेगा और अगर अभी तक अपने चैनल को subscribe नहीं किये तो subscribe कर लीजिए और bell icon भी दबा देना तांकि आपको इस चैनल के जो अपरेट्स हैं वो regularly मिलते रहें तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक और नहीं मज़दर वीडियो के साथ तो तक के लिए जै हिंद